Hello friends, I am Rachna, welcome back my YouTube channel. आज हम आपके लिए baby dress के साथ की बाजू की कटिंग करने का बहुत ही आसान तरीका लेकर आए हैं। जो मेथड आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, इस मेथड से आप हर साइज़ की जो ये baby dress होती हैं, इनकी बाजू की कटिंग कर सकती हैं। तो सबसे पहले हम आपको आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करना समझाएँगे। इससे ये होगा कि आप आसानी से बाजू की कटिंग कर सकती हैं। यहाँ पे हमने शोल्डर लिए हैं फोर एंड हाफ इंच। तो जब हम baby dress बनाते हैं तो शोल्डर से हाफ इंच अधिक लेते हैं आर्म होल्स। तो यहाँ पे हम आर्म होल्स की जो लेंथ है वो हम फाइव इंच रखेंगे। फाइव इंच तक हमें ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है। मैं आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग आपको दोबारा से इसलिए समझा रही हूँ ताकि बाजू की कटिंग समझना और भी आसान हो। तो यहाँ पे हमने आर्म होल्स की लेंथ फाइव इंच ली है और ऐसे हमने सीधी लाइन ड्रॉ की है। आर्म होल्स की लेंथ है फाइव इंच, तो इसका सेंटर हुआ टू एंड हाफ इंच। तो यहाँ पे हम टू एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे। जो भी आर्म होल्स की लेंथ होती है उसके सेंटर पे हमें मार्क करना होता है, तब हम गोलाई करते हैं। तो आर्म होल्स की लेंथ फाइव इंच है तो सेंटर हुआ टू एंड हाफ इंच। यहाँ पे हमने टू एंड हाफ इंच पे मार्क किया है और इसके बाद यहाँ पे हम वन इंच तक ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे और अब हमें गोलाई करनी है। इस तरह हम बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करते हैं। इसके बाद हम आपको फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करना बताएंगे। जो मार्क हमने सेंटर पे किया है टू एंड हाफ इंच पे, हाफ इंच गले की तरफ मार्क करना है हमें और हाफ इंच हमें इस लाइन से यहाँ पे मार्क करना है। सेंटर वाले मार्क को हमें शोल्डर की तरफ मिलाना है इसी लाइन से और फिर हमें गोलाई करनी है। ये हमारे फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। इस तरह आप हर साइज़ की आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग कर सकती हैं। तो ड्राफ्टिंग करने के बाद हमने टॉप पीस की कटिंग कर ली है, सिर्फ हमने यहाँ पे आपको आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करना समझाया था। तो यहाँ पे हमने ये टू पीस लिए हैं बाजू की कटिंग के लिए। तो ये टू पीस हैं, हम आपको एक बार फिर से दिखा रहे हैं। और जो लेंथ है हमने बाजू की फाइव इंच ली है और सिल के जो तैयार ये बाजू होगी ये हमारी थ्री एंड हाफ इंच की होगी। तो यहाँ पे हमने one and half inch fold करने के लिए और सिलाई के लिए ऐड किया है। और बाजू की चौड़ाई हम आर्म होल्स के अकॉर्डिंग लेते हैं। यहाँ पे हमने बाजू की चौड़ाई फोल्ड करके सेवन इंच ली है। और जिस ड्रेस के साथ की हम ये बाजू की कटिंग कर रहे हैं उस ड्रेस का हमें बैक पीस लेना है। यहाँ पे हमने बैक पीस लिया है टॉप का और पहले हम हाफ इंच आर्म होल्स के ऊपर की तरफ मार्क करेंगे क्योंकि इतना कपड़ा हमारा सिलाई में जाएगा। और फिर हमें आर्म होल्स की ऐसे गोलाई देखनी है, ये कितनी है, देखिए ये सेवन इंच है। तो इस तरह हमने जो कपड़ा लिया है इसकी चौड़ाई हमने सेवन इंच ली है और ये कपड़े की बंद साइड है और ये खुली साइड है।
और ये चौड़ाई है और ये लेंथ है। अब हम बाजू की ड्राफ्टिंग कर रहे हैं तो बंद साइड की तरफ से हमें बाजू की चौड़ाई में मार्क करना है टू इंच पर। टू इंच पे हम मार्क इसलिए कर रहे हैं कि आर्म होल्स की गोलाई करते टाइम हमने टू एंड हाफ इंच में मार्क करके तब गोलाई की थी, तो हाफ इंच हम कम रखते हैं जब हम बाजू की गोलाई करते हैं। तो यहाँ पे हमने टू इंच पे मार्क किया है। जब हम बड़ी साइज़ की बाजू की कटिंग करते हैं तो हम थ्री इंच पे मार्क करते हैं। छोटी साइज़ की बाजू में हमने टू इंच पे मार्क किया है। खुली साइड की तरफ से हम मार्क करेंगे वन एंड हाफ इंच पे, क्योंकि ये बाजू हमारी छोटी है। तो यहाँ पे हमने वन एंड हाफ इंच पे मार्क किया है खुली साइड की तरफ बाजू की लेंथ में, तो वन एंड हाफ इंच पे मार्क करना है। और फिर जो हमने ये दो मार्क किए हैं यहाँ पे हमें ऐसे तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है। और अब हमें मोहरी रखनी है। बाजू की मोहरी सेवन इंच है और कपड़ा हमारा फोल्ड है, तो यहाँ पे हम थ्री एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे क्योंकि कपड़ा हमारा फोल्ड है। तो यहाँ पे हम थ्री एंड हाफ इंच पे मार्क कर रहे हैं, वन एंड हाफ इंच यहाँ भी हम मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। और इसके बाद दूसरी लाइन से भी हमें वन एंड हाफ इंच पे मार्क करना है मार्जिन के लिए। और फिर जो हमने ये मार्क किए हैं यहाँ पे हम ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे। लाइन ड्रॉ करने के बाद हमें कटिंग करनी है। तो पहले आप इसे इधर की साइड से कट करें, फिर दूसरी साइड से। कटिंग करने के बाद हम आपको फ्रंट बाजू में जो कटिंग की जाती है उसकी ड्राफ्टिंग करना बताएंगे। तो यहाँ पे हमने ये कटिंग कर ली है। इसके बाद हमें ये तिरछी लाइन देखनी है जो हमने टू इंच पे मार्क करके ये तिरछी लाइन ड्रॉ की थी, यहाँ से और लाइन तक हमें ये देखना है इसकी जो लेंथ है वो कितनी आ रही है। ये है हमारी फोर इंच। तो फोर इंच का सेंटर हुआ टू इंच। तो यहाँ पे हम टू इंच पे हाफ इंच बाजू की अंदर की तरफ मार्क करेंगे और फिर हमें टू इंच से ऐसे गोलाई करनी है। और इसके बाद अब हम कटिंग करेंगे। तो आप टू पीस ऊपर की तरफ करें और फिर हमें ये कटिंग करनी है। कटिंग करने के बाद जो साइड में थोड़े से ये कोने हैं फिनिशिंग के लिए आप इसकी भी गोलाई कर सकती हैं। तो जो मेथड हमने आपको आज बताया है ये बहुत ही आसान है। इस मेथड से आप baby dress की जो बाजू हैं उनकी कटिंग कर सकती हैं। और फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.